दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका BEING Truthful पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं MCOCA ACT की। इससे पहले शायद आप MCOCA ACT के बारे में नहीं जानते होंगे, ना ही शायद आपने इसके बारे में सुना होगा, क्योंकि हमें भी नहीं पता था दोस्तों, क्योंकि ये MCOCA ACT बहुत ही कम लोग जानते हैं, क्योंकि चर्चाओं में भी कम रहता है। आप सभी जानते हैं कि इससे इस वीडियो से पहले जो हम प्रेजेंट में बना रहे हैं, इससे पहले हमने एक वीडियो SUSHIL KUMAR के ऊपर बनाई थी, आप चाहें तो उसको जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो ऐसा कहा जा रहा है कि SUSHIL KUMAR के ऊपर MCOCA ACT लग सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इसका फुल फॉर्म आपको बता देता हूं कि MCOCA ACT का फुल फॉर्म क्या है। MCOCA ACT का फुल फॉर्म है Maharashtra controlling of organised crime, इसका फुल फॉर्म है दोस्तों। और Maharashtra में इसको 1999 में ऑर्डिनेंस के थ्रू लाया गया था, बाद में असेंबली के द्वारा पास करा दिया गया था, फिर ये Delhi में भी लागू कर दिया गया था 2002 में। तो जो MCOCA ACT है इसका मुख्य उद्देश्य लाने का है कि जो organised crime है, जो आतंकवादी जो organised crime करते हैं या हम लोग करते हैं, तो उसको रोकने के लिए ये एक्ट बनाया गया है। तो मैं समझता हूँ अब आप ये समझ गए होंगे कि MCOCA ACT क्यों लाया गया है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और, एक क्वेश्चन और उठता है कि MCOCA ACT तो हम जान गए कि क्या है, लेकिन ये organised crime क्या है, ये इसकी क्या परिभाषा है। मुझे लग रहा है कि आपके मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा। तो organised crime को दोस्तों हम ऐसे समझ सकते हैं, मैं आपको उदाहरण के थ्रू समझाता हूँ। सपोज कीजिए कि हम कोई क्राइम करते हैं पूरी प्लानिंग के तहत। हमने तय किया कि 5 तारीख को इस दिन इतने बजे इतने समय पर हम एक आदमी को मारेंगे, फिर उसके बाद क्या प्रोसेस होगी, मतलब पूरा सुनियोजित कार्यक्रम है, पूरा सुनियोजित अपराध है, इसका रिएक्शन क्या होगा, हम एक्शन लेंगे तो क्या हो सकता है, तो पूरा जो सुनियोजित जो पहले से प्लान्ड होता है ग्रुप के द्वारा, वो कहा जाता है organised crime. Organised crime क्या नहीं होता है मैं ये भी बता दूं। सपोज कीजिए कि हम जा रहे हैं बाइक से या कार से, रास्ते में किसी से टक्कर हो जाती है और वो हमें गाली गलौज कर देता है, जबकि गलती भी उसी की थी। तो ऐसे में मानकर चलिए हम उसमें गोली चला देते हैं और उसकी मौत हो जाती है, तो इसे organised crime नहीं कहा जाएगा दोस्तों। क्यों? क्योंकि ये तत्पर कार्रवाई थी, हमारे पास ऐसा गुस्सा आया हमको जिससे अनजाने में ये हत्या हो गई, तो ये organised crime नहीं है। जब भी प्लानिंग के तहत कोई मर्डर होता है तो वो organised crime कहा जाएगा। इसके दोस्तों 3 कंपोनेंट होते हैं। एक तो होता है प्रोटेक्टर होते हैं दोस्तों, कैसे कि जो अपराध करते हैं तो उनको सहायता दी जाती है, उनको संरक्षण दिया जाता है क्रिमिनल्स के द्वारा। और कई बार कुछ ऐसे बड़े-बड़े क्रिमिनल्स होते हैं वो भी बचाव करते हैं।
स्पेशलिस्ट सपोर्ट होती है दोस्तों, नेताओं का संरक्षण प्राप्त होता है। तो ऐसे कुछ काम होते हैं वो करते ही हैं। क्रिमिनल सपोर्ट भी क्राइम जो होते हैं उनकी भी सपोर्ट रहती है दोस्तों। तो ये जिनके मुख्य कंपोनेंट हैं। MCOCA ACT के जो Special Provision है दोस्तों उस पर भी चर्चा कर ली जाए। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जो MCOCA ACT है दोस्तों, इसके द्वारा स्पेशल कोर्ट भी बनाए गए हैं, जिसके मको MCOCA ACT लगता है तो उन्हीं कोर्ट में जाके इनकी सुनवाई होती है पहले। ऐसा नहीं कि उनमें नहीं हो सकती, उनमें भी होती है, लेकिन अगर स्पेशल कोर्ट है तो जल्दी निर्णय लेने के लिए, न्याय दिलाने के लिए स्पेशल कोर्ट बनाए गए हैं। यहाँ पर और भी छूट दी गई हैं, जैसे कि आप जानते हैं कि जो रिमांड है वैसे पंद्रह दिन की कस्टडी होती है रिमांड की, लेकिन यहाँ पे आप तीस दिन की भी कर सकते हैं। चार्जशीट फाइल जो हम नॉर्मल केस में करते हैं दोस्तों, उसका साठ या नब्बे दिन का समय रहता है, जबकि MCOCA ACT के तहत वन एट्टी डेज तक हो सकता है। इसमें पाँच साल तक की सज़ा हो सकती है। और इसमें एक महत्वपूर्ण पॉइंट और है कि इसमें जो गवाह होता है दोस्तों, उसकी सुरक्षा के लिए इंतजाम किए जाते हैं। आप जानते हैं कि जो organised crime होते हैं, जो बड़े-बड़े गैंगस्टर जो क्राइम करते हैं दोस्तों, उनको सज़ा नहीं मिल पाती है। उसका मुख्य कारण ये है कि वो सुनियोजित कार्यक्रम करते हैं, सुनियोजित अपराध करते हैं। उन्हें पता है कि हमारे खिलाफ कौन गवाही देगा, हम कैसे उससे बच सकते हैं, कैसे हमको गवाह को धमकाना है, कैसे हमको गवाह को डराना है। तो ये एक्ट के तहत जो गवाह होते हैं दोस्तों, उनको सुरक्षा दी जाती है। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है, सुरक्षा देकर शायद वो गवाही दे सकता है, क्योंकि जब सुरक्षा मिल जाएगी कानूनी रूप से तो आप कोर्ट में जाके गवाही भी दे सकते हैं, फिर आपको जान का खतरा इतना नहीं रहेगा जितना पहले रहेगा। इसमें एक चीज़ और है दोस्तों, एक और महत्वपूर्ण है कि हम जैसे नॉर्मल जो क्राइम होते हैं इस एक्ट के अलावा जितने भी गंभीर क्राइम ही क्यों ना हो, तो वहाँ पर जब आप कोर्ट के सामने पेश होते हैं तो कोर्ट आपको निर्दोष मानकर चलती है और कोर्ट ये कहती है कि हमारे सामने खड़ा व्यक्ति निर्दोष है। अब पुलिस से वो ये कहती है कि आप साबित करें कि ये दोषी है। लेकिन MCOCA ACT ऐसा नहीं है दोस्तों। MCOCA ACT अगर जिसके ऊपर लग गया तो वो कोर्ट के सामने अगर पेश होता है तो कोर्ट उसको दोषी की तरह मानती है, पहले से ही दोषी मानकर चलती है, और फिर वो ये कहती है कि अब आप ये साबित करें कि ये निर्दोष है। तो MCOCA अगर एक्ट किसी पर लग गया है तो पहले से ही दोषी है MCOCA ACT के तहत। इसमें एक चीज़ और है दोस्तों कि कई बार जैसे आप जानते होंगे कि अगर पुलिस के सामने कोई स्टेटमेंट देता है तो कोर्ट उसको मान्य नहीं करती है और कोर्ट ये मानकर चलती है कि हो सकता है कि पुलिस के दबाव में पीड़ितों ने ये गवाही दी हो, तो कोर्ट ऐसा मानती नहीं है, वो उनकी जो बयान होते हैं दोस्तों उसको सबूत के तौर पर नहीं लेती है। लेकिन MCOCA ACT के तहत अगर कोई गवाह पुलिस के सामने स्टेटमेंट देता है तो वो कोर्ट उसको गवाह के तौर पर मान सकती है, सबूत के तौर पर मान सकती है, लेकिन इसमें कुछ विशेष प्रावधान है, हम उसमें नहीं जाएंगे। ऐसा कहा जाता है कि वो डीएसपी रैंक का अधिकारी होना चाहिए तभी ये मान्य होगा, उसके सामने ही बयान दिए जाने चाहिए, तभी MCOCA ACT के तहत भी कोर्ट मानेगा कि ये दोषी है या इसके बयान को मानना चाहिए या नहीं मानना चाहिए। अब जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक सकारात्मक और एक नकारात्मक। तो हमने सकारात्मक पक्ष को तो देख लिया है दोस्तों, अब हम जानने की कोशिश करते हैं कि इसके नकारात्मक पक्ष कौन से हैं, इनके किस आधार पर लोग इसकी आलोचना करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले तो यही आता है कि जो MCOCA ACT जिस व्यक्ति पर लगता है तो उसके तहत वो दोषी हो जाता है और कोर्ट उसको दोषी मानकर चलता है। तो ऐसा कहा जाता है कि न्याय के विरुद्ध है दोस्तों, क्योंकि आप किसी पर सिद्ध नहीं हुआ है कोई भी आरोप, उससे पहले आप उसे दोषी कैसे मान सकते हैं। दूसरा पॉइंट आता है कि हमारा संविधान दोस्तों जो पीड़ित होते हैं, जो आरोपी होते हैं, उनको भी अपना पक्ष रखने का अधिकार देता है, तो वो भी अपना पक्ष रखते हैं कोर्ट में। तो ऐसा भी कहा जाता है कि जो आरोपी होता है दोस्तों इसके MCOCA ACT के तहत उसके कहीं ना कहीं जो अधिकार हैं उसका हनन हो रहा है। और ये भी माना जाता है कि जो MCOCA ACT है दोस्तों वो बेरहम एक्ट है, एक कठोर एक्ट है, तो इसकी कड़ी शब्दों में निंदा भी की जाती है कई लोगों के द्वारा। और दोस्तों जो इसकी ये क्या कहते हैं कन्विक्शन रेट है दोस्तों वो भी बहुत कम है। कन्विक्शन रेट यानी कि मानकर चलिए आपने MCOCA ACT 100 लोगों पर लगाया और 100 लोगों पर जब लगाया पूरी प्रक्रिया चली तो 3 लोगों को इसके तहत सजा हुई, बाकी जो 97 लोग थे वो बरी हो गए। तो ये कहा जाता है कि आप बेवजह किसी से बदला लेने के लिए भी MCOCA ACT का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप जानते हैं कि हमारे देश की राजनीति कितनी गंदी है, तो आपको अगर किसी को अरेस्ट करवाना हो, उसे 4-5 महीने के लिए जेल की हवा खिलानी हो, तो आप MCOCA ACT लगाएंगे और डाल देंगे, क्योंकि MCOCA ACT में ऐसे प्रावधान है कि आप 180 डेज तक चार्जशीट फाइल कर सकते हैं, आपको कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। 15 दिन की जगह आप 30 दिन की रिमांड ले सकते हैं। तो कहने का सेंस ये है दोस्तों कि इसका जो MCOCA ACT है इसका दुरुपयोग काफ़ी बड़ी मात्रा में किया जाता है। तो मैं समझता हूं कि आप MCOCA ACT के बारे में अब जान गए होंगे कि MCOCA ACT क्या होता है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.